हेलो फ्रेंड्स, आप लोग को स्वागत है railway exam quick 2.0 में। मैं अशोक कुमार आज आप लोग के लिए जीएस का सेट सेवन लेकर के आया हूँ, जिसमें हम लोग रेलवे के प्रीवियस ईयर जीएस क्वेश्चन को देखेंगे, जो आने वाले सभी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। दोस्तों, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट में वीडियो बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोग को सबसे पहले मिले। चलिए दोस्तों, तो क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे हम लोग का क्वेश्चन है दोस्तों, जो यहाँ पे हम लोग का क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन यहाँ पे आरआरसी कोलकाता में यह जो क्वेश्चन है दोस्तों पूछा हुआ है, इसका डेट भी दिया है सत्रह ग्यारह दो हज़ार तेरह में यह क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे क्वेश्चन है दोस्तों, पानी का अधिकतम घनत्व होता है। क्वेश्चन है पानी का अधिकतम घनत्व होता है, तो हमारा आंसर होगा दोस्तों चार डिग्री सेल्सियस पर। उसमें ऑप्शन दिए रहेंगे, जिसमें हमारा आंसर हो जाएगा चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व अधिक होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी की अस्थाई कठोरता दूर की जा सकती है। दोस्तों क्वेश्चन पूछेगा पानी की अस्थाई कठोरता दूर की जा सकती है, तो वहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा पोटेशियम परमैंगनेट को डालकर, यानी पोटेशियम परमैंगनेट को डाल करके हम पानी की अस्थाई जो कठोरता होती है उसको दूर कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक होता है। तो यहाँ पे आंसर हम लोग का हो जाएगा दोस्तों चांदी। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक होता है चांदी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे का शुद्धतम रूप है। लोहे का शुद्धतम रूप है, तो आंसर हम लोग का हो जाएगा दोस्तों पिटुआ लोहा। आंसर हो गया दोस्तों हम लोग का पिटुआ लोहा। इसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीतल हवा में किस गैस की उपस्थिति के कारण बदरंग हो जाता है। यानी दोस्तों क्वेश्चन पूछेगा कि पीतल हवा में किस गैस की उपस्थिति के कारण बदरंग हो जाता है, यानी उसमें मलिन हो जाता है वह। इसके बाद से तो हमारा आंसर वहाँ पे होगा दोस्तों ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन गैस की उपस्थिति में वह बदरंग हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस से सीधे वाष्प अवस्था में पदार्थ के रूपांतरण को कहा जाता है। तो आंसर हम लोग का होगा उदात्तीकरण।
इसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक माइक्रॉन बराबर होता है। तो यहाँ पे आंसर हम लोग का हो जाएगा दोस्तों मिलीमीटर का एक बटा एक हज़ार हिस्से के बराबर होता है। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि की पिच का फ्रीक्वेंसी की मापने की इकाई है। तो यहाँ पे हो जाएगा आंसर हम लोग का दोस्तों डेसिबल। या क्वेश्चन पूछ देगा कि ध्वनि की मापने की इकाई, तब भी वहाँ पे हो जाएगा हम लोग का डेसिबल ही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बार किसकी इकाई है? तो आंसर हम लोग का हो जाएगा वायुमंडलीय दाब। इसी तरह से दोस्तों क्वेश्चन है, देखिए यह आरआरसी दिल्ली में पूछा गया है, यह भी सत्रह ग्यारह दो हज़ार तेरह में ही पूछा गया है।
उसमें क्वेश्चन है दोस्तों, डीएनए का संरचना है। यहाँ पे क्वेश्चन है दोस्तों, डीएनए का संरचना है, तो आंसर हम लोग का हो जाएगा दोहरी कुंडली का, यानी डीएनए का संरचना जो होता है वह दोहरी कुंडली का होता है। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हम लोग का, बेकरी में साधारण तथा उपयोग की जाने वाली बेकिंग सोडा वास्तव में क्या होते हैं? तो बेकिंग सोडा यानी सोडियम बाइकार्बोनेट। वहाँ पे क्वेश्चन पूछेगा दोस्तों, बेकरी में साधारण तथा उपयोग किए जाने वाले बेकिंग सोडा वास्तव में क्या होते हैं? तो वह सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी बेकिंग सोडा का दूसरा नाम सोडियम बाइकार्बोनेट भी होता है। एक धोवन सोडा होता है जो दोस्तों, जिसे हम लोग सोडियम कार्बोनेट कहते हैं। कभी-कभी इसका फॉर्मूला भी पूछ देता है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों, बीसीजी टीका के नाम में अक्षर बी का तात्पर्य है। तो बीसीजी टीका के नाम में अक्षर बी का तात्पर्य है दोस्तों बैसिलस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानचित्र के समान तापमान वाली जगहों को संयुक्त करने वाली काल्पनिक रेखाओं को कहा जाता है। तो आंसर हम लोग का हो जाएगा दोस्तों आइसोथर्म कहा जाता है उसे, आइसोथर्म कहा जाता है। दोस्तों इस तरह से आज हम लोगों ने जीएस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखा, जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे। I hope कि आप लोग को मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।